और चलिए आपको सीधा लिए चलते हैं मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री Jitu Patwari की प्रेस कॉन्फ्रेंस में।
जो संदर्भित विषय है उस पर ही ये फोकस होना चाहिए इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का। ये मेरा आपसे अनुरोध है और मैं अनुरोध करता हूँ आदरणीय श्री Jitu Patwari जी से वो आपके समक्ष अपनी बातें रखें। धन्यवाद।
आदरणीय यहाँ उपस्थित सभी परिवार के पत्रकार बंधुगण, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के प्रहरी, आप सबका हम यहाँ स्वागत करते हैं। आदरणीय अध्यक्ष जी, आदरणीय कुणाल जी, आदरणीय हमारे संबंधित हरियाणा पी सी सी से जुड़े हुए पदाधिकारीगण, साथियों, कल एक घटना विश्व में ऐसी घटी जिसने आकर्षित किया पूरे दुनिया में मानवता के भाव को जीने वाले लोगों को। जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो एबी की हत्या एक दुखद संदर्भ पूरे विश्व के भाव से आया है। दो हज़ार सत्रह में जब वो यहाँ आए थे, भारत उनका आना हुआ तो उन्होंने एक वाक्य कहा था, आतंकी हमले के गुनाहगारों को सजा देनी चाहिए, किसी भी सूरत में उन्हें माफ करना मानवता की असुरक्षा का भाव है। ये उसी व्यक्ति की पांच साल बाद आतंकवाद के द्वारा ही हत्या कर दी जाती है। हम सब उनको यहाँ श्रद्धांजलि देते हैं। साथ ही साथ कल एक घटना चंडीगढ़ में हुई जिसमें एक बच्ची और स्कूल के टेंथ क्लास की हमारी बेटी ईश्वर के पास चली गई, कुछ घायल भी हुए। उस बिटिया को भी हम श्रद्धांजलि इस वक्त देते हैं। अमरनाथ यात्रा में भी ट्रेजेडी हुई, उसमें भी कुछ परिवार के लोग चले गए, उनको भी हम यहाँ श्रद्धांजलि देते हैं। पर यह महत्वपूर्ण प्रेस वार्ता पूरे देश में बाईस जगह एक साथ Congress पार्टी ले रही और ये भावना देश की सुरक्षा को लेके है, देश की आंतरिक सुरक्षा और देश की सैन्य ताकत को संदर्भित रख के ये भावना है। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी का एक जनसंघ से लेके जनता पार्टी से लेके उससे पहले जब भी इनकी विचार की बात आई तो उन्होंने राष्ट्रवाद पर बहुत फोकस किया। राष्ट्रवाद, हम राष्ट्रवादी लोग हैं, कोई बात हो तो राष्ट्रवाद को लेके एग्रेसिव तरीके से अलग अलग नेता अपने बयान भी देते हैं और कई हिंसात्मक घटना भी राष्ट्रवाद के नाम पे ये अलग अलग संदर्भ में कर चुके हैं देश भर में।
भारतीय राष्ट्रीय Congress ने भारतीय जनता पार्टी का एक चेहरा देश के सामने रखने की कोशिश की है, आपके सामने, मीडिया के सामने रखने की कोशिश की है और उस संदर्भ में देश विचार करे। भाजपा का आतंकवादियों से नाता है, यह रिश्ता क्या कहलाता है, कैसे नाता है? दो हज़ार चौदह में नरेंद्र मोदी जी को संभावनाओं से, आशाओं से एक नए भारत की परिकल्पना में देश के लोगों ने, खासकर युवाओं ने सहयोग किया और अद्भुत किया, अकल्पनीय किया। आशा थी देश को कि नरेंद्र मोदी जी ने जब जो बातें कही वो राष्ट्रवाद की भावना से परिपूर्ण थी और साथ ही साथ उन्होंने देश की सैन्य ताकत को विश्व स्तर पर बढ़ाने की बातें भी कही। सुरक्षित देश, सुरक्षित हाथों में रहेगा देश, ये नारा भी दी। पर समय जैसे जैसे बीतता गया, आप देखो भारतीय जनता पार्टी का खोखला राष्ट्रवाद का चेहरा बेनकाब होता गया। पिछले एक सप्ताह से दो घटनाएं घटी जिससे भारतीय जनता पार्टी का चाल, चरित्र और चेहरा बेनकाब हुआ। उदयपुर हत्याकांड, उदयपुर हत्याकांड का आरोपी हत्यारा भारतीय जनता पार्टी का पदाधिकारी निकला। बाद में जम्मू कश्मीर में पकड़े गए लश्कर ए तोयबा का एक आतंकवादी भारतीय जनता पार्टी का फिर पदाधिकारी निकला। वो आतंकवादी जो लश्कर ए तोयबा के लिए काम करता था, उसका गृह मंत्री के साथ फोटो निकला। तो एक तरफ अगर कोई आतंकवादी गृह मंत्री के साथ अपना फोटो खिंचवा ले, ये ने आंतरिक सुरक्षा या इंटेलिजेंस के नाम पर ये सरकार जीरो है, फेल है। और अगर याद है कि आतंकवादी और फिर खिंचवा ले तो और बड़ा अपराध है। जिस तरीके से जब गृह मंत्री के पास आतंकवादी खड़ा हो जाए तो फिर देश का क्या होगा, आंतरिक सुरक्षा का क्या होगा? ये सवाल आज देश के सामने है या नहीं? साथियों, हम मीडिया के माध्यम से अपील करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के खोखले राष्ट्रवाद को देश जाने पहचाने। राष्ट्रवाद की आड़ में नकली राष्ट्रवाद से देश में किस तरीके से घृणा और नफरत और हिंसा फैलाई जाती है, इसको देश जाने।
और इस पर बंदिश लगाना, इसको खदेड़ना, देश की आंतरिक सुरक्षा की रक्षा करना, देश के विपक्ष का और मीडिया का और देश की जनता का सबका का दायित्व है, धर्म है। इसलिए इस प्रेस महत्वपूर्ण प्रेस वार्ता पूरे देश में एक साथ हो रही। पिछले दिनों उदयपुर में कन्हैयालाल जी की मैं कुछ तथ्य तर्क आपके सामने एक के बाद एक रखूंगा, उसके बाद आप प्रश्न करें। पिछले दिनों उदयपुर में कन्हैयालाल जी की हत्या में शामिल आरोपी मोहम्मद रियाज अटारी अतारी, जैसा मैंने अभी कहा, BJP का कार्यकर्ता निकला, उनके सी एल पी लीडर के साथ उसके फोटो विजुअल चित्र निकले, अल्पसंख्यक मोर्चे का पदाधिकारी निकला और पूरे देश में किस तरीके का उस हत्याकांड के बाद एक माहौल था, एक एक रोष था, एक तरह की उनको कैसे हम उन हत्यारों को सजा मिले, देश का हर नागरिक उस पर विचार कर रहा था और उस पूरी घटना की निंदा कर रहा था, जिस भी रूप में कर रहा था कर रहा था। भारतीय जनता पार्टी उस पर राजनीतिक रोटियां सेकने की तैयारी कर रही है। समझो इनके खोखले राष्ट्रवाद, देखो जानो, ये दो दोनों BJP, जैसा मैंने कहा, तालिब हुसैन शाह भाजपा का पदाधिकारी फिर निकला, जिसका मैंने संदर्भ अमित शाह के साथ फोटो से किया। ये दूसरी घटना। ये दोनों BJP का कोई आम कार्यकर्ता नहीं थे, इनकी भाजपा के वरिष्ठ नेताओं के साथ तस्वीरें, सी एल पी नेता, पूर्व गृह मंत्री के साथ वो जयपुर वाले, उदयपुर वाले हत्यारे की, और इस आतंकवादी के देश के गृह मंत्री के साथ फोटो थे। साथियों, गंभीर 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 मुद्दा है।
I I T cell का अध्यक्ष
मेरा आपसे अनुरोध है, सोचिए भाजपा राष्ट्रवाद की आड़ में कैसा घिनौना खेल खेल रही है। आरोप है और तथ्य और तर्क के साथ है। ये सिर्फ दो मामले पहले नहीं है, इससे पहले भी कई मामले हुए। साल दो हज़ार बीस में जम्मू कश्मीर में ऐसा ही मामला सामने आया था, जब आतंकवादियों को हथियार मुहैया कराने के आरोप में भाजपा के पूर्व नेता एवं सरपंच तारिक अहमद मीर को गिरफ्तार किया गया था। ये आतंकवादियों को हथियार सप्लाई करता था दो हज़ार बीस। इसमें दलविंदर सिंह के साथ गिरफ्तार हुआ था। दलविंदर सिंह को देवेंद्र सिंह,
देवेंद्र सिंह।
को जिस तरीके से उसकी जांच हुई, जांच किस स्टेज पे है आज तक देश को पता नहीं चला। ये प्रश्न ये राष्ट्रवाद की बात करने वालों से पूछा जाए या ना पूछा जाए कि ये दो हज़ार बीस की घटना आज दो साल ढाई साल बाद भी जांच के दायरे में आज तक उसका रिजल्ट क्यों नहीं आया। ये राष्ट्रवाद की बात करने वाले लोग देश को बताना चाहिए, नहीं बताना चाहिए। साथियों, ऐसा ही दो हज़ार सत्रह मध्य प्रदेश ने ए टी एस ने एक टीम ने अवैध टेलीफोन एक्सचेंज का पर्दाफाश किया था, जिसमें I S I के ग्यारह संदिग्धों को गिरफ्तार किया गया था। मध्य प्रदेश मेरे राज्य की बात है। एक BJP का I T cell का पदाधिकारी निकला, उसका नाम था ध्रुव सक्सेना। ध्रुव सक्सेना, जिनके राज्य के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के साथ फोटो, वीडियो और कई तरह के प्रमाण मिले। भारतीय जनता पार्टी का आतंकवाद से क्या नाता है?
तो यहाँ पर आप सुन रहे थे मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री Jitu Patwari की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। हालांकि प्रदेश भर में Congress की तरफ से बाईस जगहों पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है और Jitu Patwari की प्रेस कॉन्फ्रेंस को आपने सुना, जिसमें उन्होंने यहाँ पर सरकार को जमकर घेरा है। सबसे पहले तो उन्होंने यहाँ पर शिंजो आबे की हत्या को लेकर इसकी निंदा की और साथ ही साथ जिस तरीके से उदयपुर में जो घटना घटी उसमें BJP के साथ उनके संबंध होने की बात सामने आई। तो इन तमाम मुद्दों को लेकर यहाँ पर केंद्र सरकार को घेरा गया और ये कहा गया कि जिसने कन्हैया लाल की हत्या की वो अमित शाह के बगल में फोटो में दिखाई देता है, तो ऐसे में देश कैसे सुरक्षित रह सकता है। तो कई मसलों को लेकर केंद्र सरकार को यहाँ पर Congress की तरफ से घेरा गया। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में मेरे साथ बस इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।